नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आपका HOME TUITION CHANNEL पे और आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम हिंदी में अलंकार विषय पर चर्चा करेंगे। अलंकार विषय के बारे में हम जानेंगे। तो दोस्तों, अलंकार का शाब्दिक अर्थ तो आभूषण होता है, परंतु अब आप ये सोच रहे होंगे कि अलंकार हिंदी में क्यों आया। तो दोस्तों, किसी भी बात को बहुत ही सुंदर ढंग से सजा कर के कहने के लिए हम अलंकार का प्रयोग करते हैं। अब जैसे कि आप देखते हैं कि कोई भी गाने जब आप सुनते हैं तो उसमें लय मिलाई जाती है, तो इसका अर्थ उसमें किसी में कोई ना कोई अलंकार यूज हुआ है। अब ताकि तुकबंदी मिलाई जाए किसी भी तरीके से। अब जैसे कोई डायलॉग या शेर आपने सुना होगा इस तरीके से। अब जैसे मैं आपको अभी बात करके बता रही हूँ, लेकिन ये इसमें अलंकार यूज नहीं हुआ। लेकिन अगर इसी बात को मैं या किसी भी बात को आपको मैं कोई कविता सुनाऊं, कोई शेर सुनाऊं, तो आपको सुनने में अच्छा लगेगा, तो उसको हम अलंकार का नाम देते हैं। अब अलंकार दो शब्दों से मिलकर बना है, अलम और कार। अलम का अर्थ शोभा या आभूषण से होता है और कार का अर्थ करने वाला। और इसकी परिभाषा, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्दों को हम अलंकार कहते हैं। तो दोस्तों, अब अलंकार के अब तीन भेद होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार। शब्दालंकार में दोस्तों उदाहरण इसके मैं पांच दे रही हूँ, इसमें और भी होते हैं परंतु मैं आपको इम्पोर्टेंट बता रही हूँ। तो शब्दालंकार में दोस्तों अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति और वीप्सा अलंकार होते हैं। अर्थालंकार में उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, प्रतीप, दृष्टांत, विभावना, व्यतिरेकक, अन्येक्ति, संदेह, अतिशयोक्ति, विरोधाभास आदि, ये सारे अलंकार अर्थालंकार में आते हैं। उभयालंकार में दोस्तों एकमात्र अलंकार आता है जिसे हम मानवीकरण के नाम से जानते हैं। अब जैसे दोस्तों हम बात करते हैं शब्दालंकार की, हमने पीछे पढ़ा कि तीन भेद होते हैं अलंकार के, उनमें से एक है शब्दालंकार। अब शब्दालंकार के भी पांच भेद हैं, जिसमें से हमने पढ़ा अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति और वीप्सा अलंकार। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको वीप्सा अलंकार के बारे में बताना चाहूंगी। मनोभावों को प्रकट करने के लिए शब्द, मनोभावों को प्रकट करने के लिए शब्द। अब जैसे आप देखते होंगे कि किसी घृणित वस्तु को आपने देखा तो आप देखते ही कहेंगे छी छी।
तो आपका ये मनोभाव है, मन में जो भाव आया आपने उसको दो बार प्रयोग किया। अब किसी से आप मिलते हैं तो आप उनको बोलते हैं राम राम, ये भी आपने दो बार यूज किया। अब कोई कुछ बोल रहा है तो आप उसको बोलेंगे ना कि चुप चुप, तो ये भी वीप्सा अलंकार में आते हैं, जिसमें वीप्सा अलंकार वो होते हैं जिसमें मनोभावों को प्रकट करने के लिए शब्द बोले गए हों। तो वीप्सा अलंकार आपका क्लियर हो गया होगा। अब आता है अनुप्रास अलंकार। तो दोस्तों आज हम अनुप्रास अलंकार के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। अनुप्रास अलंकार दोस्तों दो शब्दों के मेल से बना है, अनु और प्रास। अनु शब्द का अर्थ होता है बार बार, प्रास का अर्थ होता है वर्ण। अब आप परिभाषा इसकी देख लीजिए। परिभाषा में है कि किसी वर्ण की आवृत्ति या व्यंजन की, वर्ण में ही व्यंजन आ जाते हैं, परंतु मैंने फिर भी लिख दिया है कि किसी वर्ण की या व्यंजन की बार बार आवृत्ति होना, कोई व्यंजन या वर्ण बार बार आए तो उसको क्या बोलते हैं, अनुप्रास अलंकार। अब अनुप्रास अलंकार के जैसे मैं उदाहरण दूं आपको कि चारु चंद की चंचल किरणें, तो इसमें च, च की बार बार आवृत्ति हुई है, देख सकते हैं आप। तो इसमें क्या आएगा, अनुप्रास अलंकार। रघुपति राघव राजा राम, र वर्ण की बार बार आवृत्ति हुई है। मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियाला, म, म शब्द की इसमें बार बार आवृत्ति हुई है। तो दोस्तों अब इसके भी भेद होते हैं। अनुप्रास के पांच भेद होते हैं, वृत्त्यानुप्रास, छेकानुप्रास, लाटानुप्रास, अंत्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास। दोस्तों शब्दालंकार में पांच हमने पढ़े, अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति और वीप्सा। अब इसमें शब्दालंकार मैंने आपको बताया कि वो अलंकार होते हैं जिनमें शब्दों के माध्यम से आभूषण पहनाया जाए किसी भी काव्य में, यानी कि हम शब्दों के माध्यम से अगर किसी काव्य की शोभा बढ़ा रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे, शब्दालंकार, जिसमें शब्द का प्रयोग हुआ हो। ठीक है, तो शब्दालंकार में अनुप्रास आया, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति और वीप्सा आया। अब हम अनुप्रास में पढ़ रहे हैं वृत्त्यानुप्रास। तो ये जब हमने पढ़े ये उदाहरण सारे के सारे वृत्त्यानुप्रास के ही उदाहरण हैं। चारु चंद की चंचल किरणें, रघुपति राघव राजा राम, मधुर मधुर मुस्कान मनोहर, मनुज वेश का उजियाला, तो ये दोस्तों वृत्त्यानुप्रास के उदाहरण हैं। अब जैसे कि व्यंजनों की वृत्त्यानुप्रास में क्या होता है कि व्यंजनों की अनेक बार आवृत्ति होती है। व्यंजनों की, किसकी, व्यंजनों की, ध्यान रखिएगा दोस्तों, व्यंजनों की अनेक बार आवृत्ति जिसमें हो उसको क्या बोला जाता है, वृत्त्यानुप्रास। ये आपको पेपर में पूछ सकते हैं। अब जैसे कि तरिणी तनुजा तट तमाल, इसमें व्यंजन की बार बार आवृत्ति हो रही है। जैसे इसमें भी च च च, र र र र, म, तो इसमें वृत्तानुप्रास होगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं छेकानुप्रास की। जब एक वर्ण दो बार आए, इसमें क्या था, अनेक बार आ रहा था। इसमें जब एक वर्ण दो बार आए तो उसको हम छेकानुप्रास कहते हैं। अब जैसे अति आनंद मगन महतारी, कानन कठिन भयंकर भारी। दोस्तों दोबारा से पढ़िए, अति आनंद मगन महतारी, कानन कठिन भयंकर भारी। इसमें दोस्तों एक वर्ण की दो बार आवृत्ति हो रही है, जैसे कि अ अ, म म दो बार हुई, क तो क, क की भी दो बार हुई, भयंकर भारी भारी, इसमें भ की दो बार आवृत्ति। जिसमें एक वर्ण की दो बार आए उसको क्या बोलते हैं हम, छेकानुप्रास, छेकानुप्रास। तो दोस्तों इसको आप याद रखेंगे। दोस्तों इसी तरीके से हम बात करते हैं लाटानुप्रास की। तो वृत्त्यानुप्रास, छेकानुप्रास, लाटानुप्रास, अंत्यानुप्रास और श्रुत्यानुप्रास, ये सारे किसके भेद हैं? अनुप्रास अलंकार के। अनुप्रास शब्दालंकार के भेदों में है। तो बच्चों लाटानुप्रास में हम इसको शब्दानुप्रास भी कहते हैं, हम इसको शब्दानुप्रास भी कहते हैं लाटानुप्रास को। अब क्योंकि यहाँ एक शब्द दो या दो से अधिक बार आता है, अगर लाटानुप्रास किसी अनुप्रास में एक शब्द ही दो या दो से अधिक बार आए तो उसको क्या बोलते हैं हम, लाटानुप्रास या शब्दानुप्रास। अब जैसे कि पूत सपूत तो क्यों धन संचय, पूत कपूत तो क्यों धन संचय। दोस्तों अगर इसमें क्या हुआ कि पूत सपूत, पूत शब्द की दो बार आवृत्ति हुई, तो की दो बार आवृत्ति हुई, क्यों की दो बार आवृत्ति हुई, धन की दो बार आवृत्ति हुई और संचय की भी दो बार आवृत्ति हो रही है। तो दोस्तों जिसमें भी अगर कोई शब्द, शब्द वर्ण नहीं, शब्द, पूरा शब्द, पहले क्या हो रहा था अभी तक के अनुप्रास में कि वर्ण की बात हो रही थी, लेकिन अब बात हो रही है शब्द की, तो इस पे आप गौर कीजिएगा। जिसमें शब्द एक शब्द की दो बार आवृत्ति हो या उससे अधिक बार हो तो उसको हम लाटानुप्रास कहते हैं। अब जैसे कि पूत की यहाँ पर दो बार हो रही है, तो की दो बार हो रही है, क्यों की दो बार हो रही है, धन की और संचय की भी दो बार हो रही है, तो इसको हम बोलेंगे लाटानुप्रास। अब दोस्तों इसमें क्या क्या है उदाहरण, हे उत्तरा के धन रहो तुम उत्तरा के पास। यहाँ पर क्या हो रहा है, उत्तरा की दो बार हो रही है, तो इसमें क्या बोलेंगे हम कि ये लाटानुप्रास है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं अंत्यानुप्रास की। अंत्यानुप्रास में दोस्तों इसमें हम अंतिम वर्णों का तुक मिलाते हैं। जिसमें अंतिम वर्णों का तुक मिल जाए उसको हम बोलेंगे अंत्यानुप्रास। नाम में ही दोस्तों अंत, अंत से बना है ना अंत्यानुप्रास, तो नाम में ही दोस्तों अंत्यानुप्रास अंत आ रहा है, इसीलिए इससे हम याद भी रख सकते हैं और कभी भूलेंगे भी नहीं कि जो अंत्यानुप्रास है उसमें अंतिम वर्णों का तुक मिलता है। अब जैसे कि कहत नटत रीझत खीझत मिलत खिलत लजियात, कहत नटत रीझत खिझत मिलत खिलत लजियात। तो दोस्तों इसमें त त त त त त और त, लास्ट में अंत में सब में वर्ण, यहाँ पर शब्द नहीं होगा, यहाँ पे वर्ण होगा, सब में त वर्ण की आवृत्ति हो रही है लास्ट में, तो इसको हम क्या बोलेंगे, अंत्यानुप्रास। ये आप कभी भूलेंगे नहीं अगर आप शब्दों को देख के जानते हैं तो, अगर समझने की कोशिश करते हैं तो, कि अंत्यानुप्रास में नाम में ही अंत लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि अंत में किसी वर्ण की आवृत्ति हो, बार बार आवृत्ति हो, उसमें क्या, उसको क्या बोला जाता है, अंत्यानुप्रास। अब दोस्तों हम बात करते हैं श्रुत्यानुप्रास की। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति। जैसे कि मैं आपको समझाऊं कि कानों को मधुर लगने वाले वर्णों की भी आवृत्ति इसका ही परिभाषा है। अब जैसे कि एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति मैंने बोला, इसका अर्थ क्या है दोस्तों, इसका अर्थ ये है कि आप जैसे कि देखते हैं कि क है, फिर उसके बाद ख आएगा, ग, घ। तो दोस्तों क वाली जो लाइन है, आपको मैं सिंपल शब्दों में समझाती हूँ, जो क वाली लाइन होगी, अगर ये ही शब्द किसी भी काव्य में आ रहे हैं, किसी शेर में, किसी कविता में, किसी डायलॉग में, तो उसको हम क्या बोलेंगे, श्रुत्यानुप्रास। अब जैसे च है, छ, ज, झ। तो दोस्तों च छ ज झ, अगर ये ही शब्द किसी काव्य में आ रहे हैं, इसको छोड़ के किसी दूसरी लाइन वाली के नहीं आ रहे, किसी दूसरी वर्ण वाली लाइन के नहीं आ रहे, तो उसको क्या बोलेंगे हम? श्रुत्यानुप्रास। जैसे ट है तो त, ट, त, थ, द, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। अब जैसे कि इसमें देखिए, दिनांत था दिननाथ डूबते, सधेनु आते गृह गवाल बाल थे। इसमें द है, द वाली लाइन में जैसे कि आप देखेंगे कि द है तो द का क्या आया? त, त भी द की लाइन में ही आता है, थ, फिर द, फिर थ, फिर ड, फिर त, फिर ध, फिर त, ठीक है, फिर थ। तो ये सब किसमें आया? द वाली लाइन में। तो जो द वाली लाइन में आए उसको क्या बोलेंगे हम? श्रुत्यानुप्रास। जो क वाली लाइन के ही अगर आ जाते तो वो भी श्रुत्यानुप्रास होते, च वाली के आते तो, तो भी श्रुत्यानुप्रास ही कहलाते। तो दोस्तों जिसमें एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति हो, जहां भी आप देखेंगे कि एक वर्ग है, अरे ये तो एक ही लाइन है, इसी लाइन के सारे शब्द हैं, सा, सारे वर्ण हैं, सॉरी, तो वो सारे आएंगे, वहां पे आपके दिमाग में फट से आ जाना चाहिए कि वो श्रुत्यानुप्रास के ही उदाहरण हैं। तो दोस्तों आज हमने पढ़ा, एक बारी हम रिवीजन कर लेते हैं दोबारा। दोस्तों हमने पढ़ा कि अलंकार, अलंकार की परिभाषा होती है काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्दों को अलंकार कहते हैं। अलंकार दो शब्दों से मिलकर बना है, अलम जो कि आभूषण होता है, कार मतलब करने वाला, आभूषण धारण करने वाला, ठीक है। अलंकार के तीन भेद होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार। शब्दालंकार के हमने भेद पढ़े अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति और वीप्सा। अर्थालंकार हम कल पढ़ेंगे, उभयालंकार हम बाद में पढ़ेंगे। हाँ दोस्तों, उभयालंकार के बारे में मैं बताना आपको भूल गई। उभयालंकार, उभय माने क्या होता है, इंग्लिश में अगर मैं बोलूं तो उभय माने होता है कॉमन, इंग्लिश में इसको कॉमन बोलते हैं। मतलब शब्द और अर्थ दोनों के आधार पर जिसे बोलें तो उसको क्या कहा जाता है, उभयालंकार। इसमें सिर्फ एक ही उदाहरण है और वो उदाहरण है मानवीकरण का। तो दोस्तों हमने अनु शब्दालंकार के बारे में आज पढ़ा। शब्दालंकार के एक ही भेद के बारे में हमने पढ़ा है जिसको हम बोलते हैं अनुप्रास। अनुप्रास, अनु शब्द बार बार, प्रास वर्ण। अनुप्रास की परिभाषा हमने पढ़ी, किसी वर्ण की या व्यंजन की बार बार आवृत्ति, जैसे चारु चंद की चंचल किरणें, रघुपति राघव राजा राम, इसमें र की आवृत्ति बार बार हो रही है। मधुर मधुर मुस्कान मनोहर, मनुज वेश का उजियाला, इसमें म की आवृत्ति बार बार हो रही है। और ये सब अब भेद इसके वृत्त्यानुप्रास, छेकानुप्रास, लाटानुप्रास और अंत्यानुप्रास और श्रुत्यानुप्रास।
तो दोस्तों हम बात करते हैं वृत्त्यानुप्रास की। वृत्त्यानुप्रास में व्यंजनों की अनेक बार आवृत्ति, जहां पर व्यंजनों की, सिर्फ व्यंजन की अनेक बार आवृत्ति हो, उसको हम कहते हैं वृत्त्यानुप्रास। अब जैसे कि तरणी तनुजा तट तमाल, तो इसमें त वर्ण की बार बार आवृत्ति हो रही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? वृत्त्यानुप्रास। अब जैसे कि छेकानुप्रास, अब हम छेकानुप्रास पढ़ते हैं। जब एक वर्ण की दो बार आ जाए, आवृत्ति दो बार हो, अब जे जब एक वर्ण की दो बार आवृत्ति हो, सिर्फ दो बार, उसमें क्या होता है? वो छेकानुप्रास होता है। अब जैसे कि अति आनंद मगन महतारी, कानन कठिन भयंकर भारी। अति, अति आनंद, अति अ और अ, इसकी दो बार हुई। अ की आवृत्ति कितनी बार हो रही है? दो बार हो रही है, तो उसको क्या बोलेंगे हम? छेकानुप्रास। मगन महतारी, म की भी दो बार हो रही है। कानन कठिन, क क क की भी दो बार आवृत्ति हुई। भयंकर भारी, भ शब्द की भी, भ वर्ण की भी सॉरी, दो बार आवृत्ति हुई। तो इसमें जिसमें, जिस काव्य में एक वर्ण की दो बार आवृत्ति हो, उसको क्या बोलेंगे? छेकानुप्रास। अब हम बात करते हैं लाटानुप्रास की। जैसे कि दोस्तों लाटानुप्रास में हम देखते हैं कि इसे शब्दानुप्रास भी कहते हैं। आप याद रखिएगा, अगर पेपर में कभी शब्दानुप्रास बोल दे लाटानुप्रास की जगह, तो आपको याद रहना चाहिए कि ये लाटानुप्रास ही है, या फिर लाटानुप्रास या फिर शब्दानुप्रास, दोनों में बात एक ही है, समानता ही है। इसे शब्दानुप्रास भी कहते हैं क्योंकि यहाँ एक शब्द, शब्द ध्यान रहे दोस्तों, शब्द मैं बार बार कह रही हूँ आपको कि वर्ण नहीं शब्द, शब्द अगर वो पूरा शब्द है, दो या दो से अधिक बार आता है तो उसे हम लाटानुप्रास कहते हैं। अब जैसे कि पूत तप सपूत तो क्यों धन संचय। दोस्तों, दोस्तों जैसे कि इसमें हमने शब्द की बात की है, शब्द की, तो दोस्तों जैसे पूत सपूत तो क्यों धन संचय, पूत कपूत तो क्यों धन संचय, इसका अर्थ है कि शब्दों की बार बार आवृत्ति हो रही है, दो या दो से अधिक बार। जहां पूत की दो बार हो रही है, तो शब्द की दो बार हो रही है, क्यों की दो बार हो रही है आवृत्ति, धन की आवृत्ति दो बार हो रही है और संचय की आवृत्ति दो बार हो रही है। तो इसका अर्थ है कि यहाँ पर दो या दो से अधिक शब्द की आवृत्ति हो, वहां उसको लाटानुप्रास कहा जाता है। अब जैसे कि हे उत्तरा के धन, रहो तुम उत्तरा के पास, उत्तरा शब्द की यहाँ पर आप गौर करें दो बार आवृत्ति हो रही है। तो जहां दो, जहां पर शब्द की ध्यान रहे, जहां पर शब्द की दो बार आवृत्ति हो या दो से अधिक बार भी आवृत्ति हो, तो उसको हम लाटानुप्रास से याद रखेंगे कि ये लाटानुप्रास है। अब हम बात करते हैं अंत्यानुप्रास की। तो दोस्तों इसमें अंतिम वर्णों का तुक मिलता है, अंतिम वर्णों का, शब्दों का नहीं, वर्णों का। जैसे कि कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात, नाम में ही दोस्तों अंत छुपा हुआ है, इससे आप याद रखेंगे, आपको आसानी होगी कि कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात। इसमें त की वर्ण अंतिम वर्ण है। स्टार्टिंग वाला होता तो उसको हम क्या बोलते हैं? वृत्त्यानुप्रास। अंतिम वाला है तो उसको बोलेंगे हम अंत्यानुप्रास। अंत्यानुप्रास। अब जैसे कि त की अधिक बार, कई बार आवृत्ति हो रही है अंत में, परंतु अंत में याद रखिएगा। अब बात करते हैं श्रुत्यानुप्रास की। श्रुत्यानुप्रास में दोस्तों एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति हो रही है। और जैसे कि कानों को मधुर लगे उसको क्या बोलते हैं? श्रुत्यानुप्रास। जो सुनने में मधुर लगे, श्रुत्यानुप्रास। जैसे कि दिनांत था दिननाथ डूबते सधेनु आते गृह ग्वाल बाल पे थे, सॉरी, तो क ख ग घ ये एक लाइन के शब्द हो गए, वर्ण हो गए। च छ ज झ ये दूसरी लाइन के हो गए। ट थ द ध, ट थ द ध न। तो जिस लाइन वाले शब्द अगर किसी पंक्ति में उसी लाइन के सारे वर्ण आ रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे हम? श्रुत्यानुप्रास। जैसे दिनांत था दिननाथ डूबते सधेनु आते गृह ग्वाल बाल पे थे, तो इसमें द आ रहा है, त आ रहा है, थ आ रहा है, ये सभी वर्ण एक ही लाइन के हैं। त थ द ध न, तो जिसमें द आ रहा है, न आ रहा है, त थ द न थ ड त ध त, सॉरी ड नहीं है, त। तो आप दोस्तों देख चुके होंगे कि ये श्रुत्यानुप्रास के उदाहरण हैं, जिसमें एक वर्ण के उसी वर्ण की लाइन के सारे वर्ण अगर किसी पंक्ति में आ रहे हैं तो उसको हम श्रुत्यानुप्रास कहेंगे। तो दोस्तों आज हमने अनुप्रास अलंकार खत्म किया, कल हम यमक अलंकार देखेंगे दोस्तों। और वीप्सा अलंकार सबसे आसान है, जिसमें मनोभावों को प्रकट करने के लिए शब्द हो, जैसे कि छी छी, राम राम, चुप। तो वीप्सा अलंकार में आपको ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं है। हम कल बात करेंगे यमक, श्लेष और वक्रोक्ति की। धन्यवाद। आज का आपका क्लास, आज की आपकी क्लास खत्म हुई।